आज मैं आपको गोबी से बहुत अलग तरीके की एक रेसिपी बनाना बता रही हूं। देखिए मैंने ओयल है, गरम हो गया है, मैंने गैस पहले से जला रखे थी। यह थोड़ा सा ओयल है मैं इसमें गोभी इसको अच्छे से मैंने दो लिया है और थोड़ी बड़ी-बड़ी मैंने काटी हुई है इसका पानी जब अच्छे से छंजा है तभी इसमें डालिएगा ठीक है अब मैं गोभी को भूजने के लिए इसमें डाल रही हूँ ठीक है अ अब यह तो भूझ रही है, कि के इसको मैं आप एसे कर रहे हूं और नमक आप तुरंटने ही डालेगा नमक डाल देंगी तो पानी छोड़ेगा गुझा पानी चोड़ेगा तो भी आपकी कराई में सटने लगेगी तीन प्याज है मीडियम साइज के और यह मैंने चनी की डाल है यह रोस्ट वा चना है रोस्ट किया हुआ आपको मनो डालिएगा लेकिन डालिये जरूर मैं यह जरू कहती हूं और यह है गोल म्रिच बड़ी इलाइची और डाल चीनी लॉंग दो लॉंग है यह है लहसुम और अद्रक है कद्दू कस्कियावा अद्रक है अब मैं इनको पीसूंगी फिर बताती हूं फिर आगे क्या करना देखे यह भी लाल हो गई है ब्राउन हो गई है अब मैं इसमें नमक दालूंगी अब बस एक से कम से कम एक मिनट क्या कहूं थोड़ी देर इसको बस ऐसे करूंगी इससे आपस में मिक्स हो जाए नमक और यह देखे जो मैंने आपको मसाला दिखाया था यह प्याज और डाल लैसून यह सब पीस दिया है मैंने और इधर मैंने चड़ाया आपको जैसे मनो बना लीजेगा दोनों में टेस्ट बहुत अच्छा आता है अब मैं इनको निकालूंगी अब निकाल के मैं फिर इसमें और डालती हूं अब इसमें मैं देखिए फिर ओल डाल रही हूं अब मुझे मसाला तयार करना है उसके हिसाब से मैं और डाल रही हूं इसमें थोड़ा सा ओल जादा ही डालेगा तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा क्योंकि इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी लगती है जब आप अच्छे से चटकारदार मसाला और ये थोड़ा ओल पूरा रहे अच्छे से यह देखिए यह जो मैंने आपको बताया था अभी अच्छी ऑई गरम हो जाए फिर मैं इसको डाल के दिखाती हूँ यह जो मैंने सब लिया है लॉंग गोल्मरीच बड़ी लाइची इसको मैंने डाला यह थोड़ा कड़कडा गया है डाल चीनी है लॉंग है गोल्मरीच है और यह अब मैं पेस्ट इसमें डालने जा रहे है इसको मैं हल्की आज में ऐसे भूजूंगी और इसमें अब मैं डालूंगी कम से कम चार चम्मच धनिया आपको मनो और सब साथ में भी पी सकते हैं और सब पयाज जोज को बॉयल करके भी पी सकते हैं जैसे मनो और यह डाला मैंने 1-1.5 चम्मच मिर्च और यह है गरम मसाला आधर से भी थोड़ा कम है और यह अल्दी अब मैं इन सब को दीमीधी मियाज में भूजूंगी आपको मनो एक साथ आप डाल के सब चीज पीछ सकते हैं, मनो आप इस तरह बना सकते हैं, दोनों तरीके से बनता है ये, अभी मैं इन दोनों टमाटों का प्योरी बनाऊंगी, फिर दिखाती हूं, इसको थोड़ा देर भूंज लें, फिर प्योरी बना के दिखाती हूं, ये मैं टमाटर पीसने जा रही हूं टमाटर पूरी बनाओंगी इसका आपको मनो खड़ा डाल लीजे काट के महीं महीं पीस के लेकिन पीस के बहुत टेस्ट अच्छा आता है और यह मैंने थोड़ी सी काजू ले रखी है आपको मॉंफली हो या काजू हो इसको भी इसमें पीस दीजेगा बहुत अच्छा टेस्ट आता है एक दम साही पनीर से भी ज्यादा अच्छा टेस्ट आता है अब मैं चलती हूं पीसने यह देखिए मैंने कसूरी मेति को मसल के डाल दिया है कासूरी मेति है अब मेरा मसाला काफी हद तक भुज गया है अब मैं इसमें इनको थोड़ी दिल गूंजूंगी मैं बहुत मस्त बनती है सबजी आप प्लीज कभी इसको बनाईएगा जरूर और पूरा वीडियो देखेगा वीडियो आप बढ़ा-बढ़ा के देखेंगी तो आपको नहीं समझ में आएगा बहुत लोग मेरे हाथ का यह सबजी खाए यह दोड़ा और मन से बनाना चाहिए कि लिए टो वैसे मी जानती है कि चन में मन से खाना और बनाईए तो बहुत तेस्टी बनता है यह देखें खितना अच्छा कलर आगया है और बहुत अच्छी खुश्बु आरही है छुश्बु तो मुझे ही पता चलेगी, आपको तो यह सब चीज़ें में आप अगर पालक पनी भी बनाती है तो डाल के बनाईए बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और मैं इसके साथ अब यह मटर भी डाल रही हो मटर को थोड़ी दिर इसी में बूजूंगी और इसमें पकाऊंगी देखती हूँ मेरा पालक हो गया किरी हाँ पालक काफी अच्छा बॉयल हो गया है अब मैं इसको पलट देती हूँ काफी अच्छा बॉयल हो गया है अब तोड़ा ठंडा हो जाए फिर पीस्ती हूँ कि अच्छा बॉजने का तरीका यही है कि जब आपका मसाला अच्छे से भूज जाएगा तो बगल से ओल छोड़ने लगेगा यही एक पहचान है कि मैरा मसाला काफी अच्छा तयाव हो गया है बुज गया है और टमाटर डालने के बाद फिर दो मिनिट ऐसे भूजना रहता है साथ में जिसके टमाटर का जो कच्छा परन है वो निकल जाए और टमाटर और मसाला आपस में काफी अच्छे से मिक्स हो जाएगा देखे मैं आपको धकते वे दिखाना भूल गई थी यह मैंने धका है और देखे मतर और मसाला आपस में काफी अच्छे से मिक्स हो गया है मैं मतर पहले डाल देती हूं बहुत लोग की आदा थे बाद में लेकिन जानती ही बाद में डालने से मतर में कोई टेस्ट नहीं आत अब देखे मसाला भूज गया है और मैंने यह जो आपको दिखाया था पालक उबला हुआ ठंडा हो गया पीस दिया मैंने अब इसमें मैं इसको मिलाओंगी और इसके साथ कम से कम मैं पांच मिनट गूंजूंगी जिससे कि आप जान सकते हैं कि पालक का हरापन खतम हो अब मैं इसको मसाली के साथ मिक्स करोगी आपका मन हो तो मतर डालना हो तो डालिए और नई तो इसमें मकाना है छोटे वाले मकाने आते हैं उनको फ्राई करके मिला दीजे स्वीट कॉन डाल दीजे जो मनाया आप डाल सकते हैं टेस्ट इसका गजब आएगा बहुत पालब और मसाला सब भुज गया है, मीक्स ओ गया है, काफी अच्छा दिख रहा है, और यह मैंने अब डाला, वो जो फ्राई की हुई गोवी, मैंने नमक इसमें डाल रखा था, इसलिए मैंने नहीं डाला है, बाद में गोवी भूजते वे मैंने डाला था, अब मैं इन सब क तो आपस में मिक्स करके कम से कम दो मिनिट भाफ लगाऊंगी उसके बाद मन हो आपको ज्यादा अगर ग्रेवी तैयार करनी है तो ज्यादा पाई डाल दीजे थोड़ा और अगर कम ऐसे ही गाढ़ा रखना है तो थोड़ा सा पाई डाल के लट पटार वाली सबजी बना हुई हुँ बस मज़ा आजाता है खाने में अब मैं ढखती हूँ अब मैं इसको एक मिनट से लेके कम से कम दो तीन मिनट ढखूंगी जिससे आपस में मिक्स हो जाए ठीक है अब मैं इसको ढखती हूँ चलिए अब देखते हैं वाव कितना पढ़िया लग रहा है जितना बढ़िया लग रहा है उससे कहीं ज्यादा बढ़िया आपको यह खाने में लगेगा आप इसको ज़रूर बनाएएगा प्रीज और देखेगा कितना मस्त टेस्ट है देख रही है अब यह गोभी और पालक मसाला सब आपस में मिक्स हो गया है देखेगी गोभी इसम में अब फोड़ा समय पानी डालोंगी दो मिनट के लिए भाप लगाऊंगी आपका मनों इसमें मखण डाल लीजे मनों इसमें एक चमच मलाई डाल लीजे तीरों में कोई भी चीज डाल लेंगी बहुत अच्छा बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और यह मैंने जो पालक और मसाले का ग्राइंड में मसाला लगावा था उसी का यह पानी ठीक है मैंने इसको ग्राइंड और उसको दो दिया है और कोई खास नहीं उसी का यह मसाले का पानी बस मुझे अब इतना पानी रखना है क्योंकि सभी चीज से खा सकते हैं आप चावल हो चाय रोटी हो बस तब इसको दो से चार मिनिट और भाप लगाऊंगी, बस तयार हो गए, देखिए कितनी मस्त सबजी है, खोलते हैं, देखते हैं, क्या हाल है, वाँ, अब रेडी हो गया है, देख रही है, सब गोगी, मसाला, सब चीज पग गया है, मिक्स हो गया है, अब मेरी हो गए ये, रे सबजी देखिए, काफी अच्छा रेडी हो गया है, और अब ये तयार हो गया है, लास्ट में मैं मक्षन डाल ले हूँ, मैं बारवा कह रहे हूँ, आपको मनो मलाई डाल लीजेगा, आपका मन हो, तो इसमें मक्षन डालिए, चीज डालिए, जो भी डालिए, बहुत अच् खाईए, बहुत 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 अच्छा लगेगा, ठीक है, अब मैं सर्फ करने के लिए तयारी करते हूँ, देखे बस, पो गया तयार, अब खाईए, गरम गरम बनाईए, और प्लीज मेरे वीडियो को देखा करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद